तो दूस्तो आईपील 2023 में कल दो धमाकेदार मुकाबले खेले गे जहाँ एक मैच बारिश की वज़े से रद दुआ तो ही दूसरे मुकाबले में मुंबई इनने पंजाब किंग को हरा कर प्ले आफ में जाने की पूरी तैयारी कर लिये तो ऐसे में जहाँ एक टीम है जो प्ले आफ में कौलिफाइ कर लिये तो ही दो टीमें ऐसी है जो लगबग प्ले आफ से बाहर हो चुकी है बागी रोयल चेलेंजर बिंगलो और मुंबई इन चिन नहीं सुपर किंग सेमेट इन टीमों को यहां से प्ले आफ में कौलिफाइ करने के कितने चांसेज है कितने मैच और यहां से जीतने होंगे प्ले आफ में जाने के लिए मैं इस वीडियो में आपको बताने माला हुथ तो दोस्तो वीडियो रहने माली है काफी जादे इंपोर्डन वीडियो में अन्त तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबात नहों हुए तो दोस्तो आई पेल से जुड़ी हर चोटी बड़ीनी अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा टेलिग्राम चैनल जॉइन कर सकते हैं टेलिग्राम चैनल की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिलेगी तो आईए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं उन दो टीमों की जिनके प्ले आफ में कॉलिफ अब इन आने वाले 5-5 मैचों में थे 5-5 पूरे मैच जीतने होंगे तब इन टीमों के पास 16-16 अंक होंगे और 16-16 अंकों के साथ ये टीमें प्ले आफ में कौलीफाइग कर सकती हैं लेकिन बाकी टीमों भी इन टीमों को डिपंड रहना होगा क्योंकि 12 और 11-11 पोइंट लेक और आने वाले सबी मैच कोलकाता नाइड़ और डिली केपिल के लिए बहुत इंपोर्टन रहने वाले अगर एक भी मैच में टीमों को हार मिलती है तो प्ले आफ से बाहर हो जाएंगी सबी मैच डू और डाई से कम नहीं रहने वाले और अब बात करते हैं हम सनराइजस हैदराबाद की सो सनराइजस हैदराबाद के आठ मैचों में छे अंक हैं अब ही छे मैच और खेलने और इन छे मैचों में से कम से कम तो पांच मैच जीतने होंगे तब ही टीम के पास सोला अंक होंगे और नेट रनेट भी साथ में काफी अच्छा करना होगा अगर इस टीम को प्ले आफ में कौलिफाइ करना है अगर ये टीम 6 के 6 मैच पूरे जीत जाती है तो प्ले आफ में कौलिफाइ कर लेगी बात करते हैं गुजरात टाइटन की जिनके प्ले आफ में कौलिफाइ करने के सबसे ज़्यादा है और यह टीम लगबग प्ले आफ में कौलिफाइ कर लेगी तक इस टीम ने 9 मैचों में 12 अंक का हासिल कर लिया है अभी 5 मैचों में सिर्फ 2 मैच इस टीम को और जीतने होंगे अभी इस टीम के पास 16 अंक हो जाएंगे इसका नेट रन रेट भी काफी अच कर सकती है और अब बात करते हैं लखनो सुपाजंत की तो लखनो सुपाजंत और चिननी सुपर किंग दोनों ही टीमों का एक एक मैच बारिश के कर रद दुआ और यह दोनों ही टीमों के पास 16 मैचों में 11-11 अंक हैं दोनों टीमों का नेट अंड तो प्लस में अभी 4 मैच 2-3 match जीती हैं तो playoff में qualify कर लेंगी बात करते हैं Royal Challengers Bangalore की तो Royal Challengers Bangalore के 9 matchों में 10 अंक हैं अब यह 5 match और खेला और इन 5 matchों में से 3 match कम से कम और जीतने होंगे अगर टीम 4 या फिर 5 पूरे match जीत जाती है तो यह team officially playoff में qualify कर लेगी तो यह राजस्तान रोयल्स के 9 matchों में 10 अंक हैं इस team को भी 5 match और खेला और इन 5 matchों में से 3 match और जीतने होंगे इस team का plus point है कि इस team का जो net up plus में काफी अच्छा है अगर इस team 4 match जीती है तो officially playoff में qualify कर लेगी इस team के playoff में qualify करने के chances काफी जादा high लग रहे हैं तो वही Mumbai Indian के भी 9 matchों में 10 अंक है इस team को भी 5 match और खेले और इन 5 matchों में से 3 match कम से कम और जीतने होंगे लेकिन इस team को अगर playoff में qualify करने तो 7 में अपना internet भी काफी अच्छा करना होगा पंजाब विकिंग के 10 matchों में 10 अंक है अभी 4 match और खेले और इन 4 matchों में से इस team को 3 match कम से कम और जीतने होंगे साथ में अपना internet भी काफी अच्छा करना है होगा playoff में qualify करने के लिए तो दोस्तों ये रहे IPL 2023 के playoff में qualify करने के सबी रास्ते तो आपको क्या लगता है रोयल चैलेंगर बेंगला और राजस्तान रोयल और मुंबए इंडियन में से कौन सी ओटी में रहेंगे जो playoff में qualify कर पाएंगी कमेंट करके जरूर बताएं तो दोस्तों शूटा मश्कीत नहीं Thank you so much guys for watching this video.